Hello friends, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि किलोग्राम का क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन है, एक kg चीनी का मूल्य चालीस रुपये है तो तीन kg सात सौ ग्राम का दाम कितना होगा। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, आप लोग को सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जब भी इस तरह का आपके पास क्वेश्चन रहे तो सबसे पहले एक kg का आपको लिख लेना है। एक kg का दाम कितना दिया हुआ है, तो एक kg का दिया हुआ है चालीस रुपये, ठीक है। एक kg बराबर चालीस, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर पूछ रहा था तीन kg का और फिर सात सौ ग्राम का। तो सबसे पहले आपको तीन kg का निकालना है। अगर एक kg का दाम चालीस रुपये होगा तो तीन kg का सबसे पहले आपको निकालना है। तो इसी चालीस में आपको तीन से गुना कर देना है, ठीक है। यानी यह हो जाएगा एक सौ बीस। तीन kg का दाम कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग सात सौ ग्राम का और निकालेंगे, यानी एक kg का दाम चालीस रुपये है तो सात सौ ग्राम का दाम कितना होगा। तो सबसे पहले एक kg का चालीस है तो सौ ग्राम का दाम निकालेंगे। सौ ग्राम का दाम निकालने के लिए इसी में हम लोग इधर से एक अंक के बाद पॉइंट बैठाते हैं, ठीक है। यानी कितना हो जाएगा, सौ ग्राम का दाम हो जाएगा चार रुपये। तो हम लोग सौ ग्राम का दाम में इस सात से गुना कर देंगे। यहाँ पर सात सौ ग्राम का दाम कह रहा था तो इसमें हम लोग सात से गुना करेंगे। अगर यहाँ पर आठ सौ ग्राम का रहा था तो इसमें हम लोग आठ से गुना करते, ठीक है। तो इसमें हम लोग गुना करेंगे सात से चार में, तो यह हो जाएगा अट्ठाईस। यानी तीन kg का दाम एक सौ बीस हो गया और सात सौ ग्राम का अट्ठाईस। तो आपको क्या करना है, एक सौ बीस और इस अट्ठाईस को जोड़ देना है, ठीक है। दोनों को आपस में जोड़ देना है। जोड़ने के बाद कितना आ जाएगा, तो जोड़ने के बाद आ जाएगा एक सौ अड़तालीस। यानी एक kg का दाम चालीस रुपये है तो तीन kg सात सौ ग्राम का दाम कितना होगा, तो तीन kg सात सौ ग्राम का दाम हो जाएगा एक सौ अड़तालीस रुपये, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन है, दो kg चीनी का मूल्य सौ रुपये है तो पाँच kg तीन सौ ग्राम का दाम कितना होगा, ठीक है। दो kg का दाम कितना है, सौ रुपये। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, दो kg बराबर लिखना है सौ रुपये, ठीक है। तो सबसे पहले आपको एक kg का निकालना है। दो kg का सौ है तो एक kg का कितना होगा, तो दो से आपको सौ में भागा लगा देना है, या फिर सौ से आप भागा लगाइए या फिर दो से इसको काट दीजिए ऐसे, तो यह कट जाएगा पचास बार में, ठीक है। यानी एक kg का मूल्य कितना हो जाएगा, तो पचास रुपये हो जाएगा। जब आप एक kg का निकाल लीजिएगा उसके बाद आपको सबसे पहले पाँच kg का निकाल लेना है, ठीक है।
एक kg का निकल गया पचास रुपये, तो यहाँ पर पूछ रहा था पाँच kg का, तो आपको क्या करना है, एक kg का जो भी आएगा उसमें आपको सबसे पहले पाँच से गुना कर देना है, ठीक है। यानी यह हो जाएगा जीरो और पाँच पचे पच्चीस, पाँच kg का कितना आ गया तो अढ़ाई सौ आ गया। अब हम लोग कितना का निकालेंगे, अब हम लोग निकालेंगे तीन सौ ग्राम का। तो तीन सौ ग्राम का कितना हो जाएगा, एक kg का अगर पचास रुपये है तो तीन सौ ग्राम का कितना हो जाएगा, तो हम लोग सबसे पहले सौ ग्राम का दाम निकालेंगे। सौ ग्राम का दाम निकालने के लिए इधर से एक अंक के बाद पॉइंट बैठा देते हैं, यानी कितना आएगा तो पाँच आ जाएगा। सौ ग्राम का दाम पाँच रुपये, तो तीन सौ ग्राम का पूछ रहा है, तो आपको क्या करना है, इसी पाँच में तीन से गुना कर देना है, यानी पंद्रह। पाँच kg का अढ़ाई सौ है और तीन सौ ग्राम का पंद्रह, तो आपको क्या कर देना है, यह दोनों संख्या को जोड़ देना है, यानी अढ़ाई सौ और पंद्रह को। तो यह हो जाएगा पाँच का पाँच, छः और दो, यानी दो kg चीनी का मूल्य सौ रुपये है, तो पाँच kg तीन सौ ग्राम का दाम कितना होगा, तो यह हो जाएगा दो सौ पैंसठ रुपये। तो इस तरह से आप आसानी से kilogram का क्वेश्चन को बना सकते हैं।